सो बच्चों आज जासी पढ़ांगे पाठ सत संजीवा विच बविन्ता साड़े आले द्वाले किनी तरह दे जीव जनतू अते पाउदे दिखनू मिल दे हन। केई जीव बहुत ही छोटे हन। जी में सूख हम जीव। ये सिर्फ माइक्रोस्कोप दे नाल ही नजराओंदे हन। पर दुझे पास से हाथी ते वेल जहे वाड़कारी जीव दिखनू मिल दे हन। इसे तरह ही कई तरह दे पौदे हन। कई शोटे हन। ति कई बहुत ही वड़े। कई या नुँ फोलने ही निगल दे। कई पाउदिया दे फोलने अकर्षक होंदे हन। के मन मोलेंदे हन। इहे ही संजीवा विच ली विबिनता है जिस दे वारे वीच आज जैसी पढ़न जा रहे हैं। आज जैसी इस पाठ दे प्रेशन उत्र करदे समें संजीवां वारे वी विस्थार विच जानाएं। तो पहला प्रेशन देख देयां कि जीवां विच वर्गी कृत करण दे की लाव हन। सुबचों तरती ते वियंत किसम दे जीव जानतू ते पौदे हन। इस असीमत विभिन्ता नू बढ़न दे लई कुरोडा साल लग गए हन। जैसी इना सारे जीव जानतूआ नू इकले कले नू जानना हुवे तब बहुत ही आउखा ते लंबा कारज है। इसलिए जुरूरिया के इना नू वर्गी करित कीता जावे। इस दे नाल की होएगा जीवान दा अध्यन करना आसान हो जाएगा। वक्ख वक्ख जीवान दे सांजे लच्णा दा अध्यन असानी नाल कीता जा सकता है। जीव विकास दुरान अनिका किसमा दे जीवान दे आपसी समंदा दी व्याख्या सोखी हो जान्दी है। अगला परेशन है जीवान उं पांच जगता विच बंडन ली चुने गए अधार दी व्याख्या करो। विटाकर साइंसदान दे अंसार संजीवान दे वर्गी करन दे विच पांच जगताओं दे हन। मौनीरा, प्रोटेस्टा, फंजाई, प्लंटी, ते अनिमलिया। ये पांच जगता जो वर्गी करन कीता गया है ये तिन नुक्तेयां ते अधारत है। पहला सेल्स रंचना, दूजा पोशन दे सरोत, ते तरीके, ते तीजा स्रीरक संगठन। सेल्स रंचना की है। इस विच देख्या जानदा है कि सेल्स दी केड़ी किसम है। पाव ओ प्रोकेरियोट है या यूकेरियोट है। हुने थे प्रोकेरियोट तो पाव ओ सेल्स है जिना विच संगठत केंदरक नहीं हुन्दा। जिमें वेक्टीरिया। यूकेरियोट तो पाव ओ सेल्स जिना दी विच केंदरक हुन्दा है। पाव ओ दे तेख्या सकती है। दूज़ा नुक्ता है पौषण दे स्रोत दे त्रीके। तो इस दे विच देख्या जानदा है कि संजीव सबेपोछी है। सबेपोछी तो पाव। कि वो अपना पोजन आप त्यार करदे हन, जिस तरह पोद्दे करदे हन, पोद्दे प्रकाल संसलेशन दी किरया दे द्वारा अपना पोजन आप बनों दे हैं, तो वो सबय पोच्छी हन, जां परपोच्छी है, पाव अपने पोजन दे लई दुझे पोद्देयां जानवरा पे निर्वर कर दे हैं तीसरा नुक्ता है सरीरक संगठंदा इस देविच देख्या जानदा है कि संजीव एक सेली हन जा बाव सेली हन पाव उएक सेल दे बने हुए हन जा एक तो ज़्यादा थला दे बने हुए हन आओ होना विटाकर द्वारा संजीवां दे वर्गी करन नो विस्थार दे ना जान दे हैं पहला है मौनीरा इथे जो असी पांच जगत पढ़न जा रहे हैं असी उन्हानों किंगडम भी कह सकते हैं तो असी पहला मौनीरा किंगडम बारे पढ़ागे असी कार्दे विच देहीं जमाँ दे हैं इथे प्रिशन है कि दो दुनों देहीं विच कौन वदलदा है तो साड़ा उत्तर होवेगा वेक्टीरिया तो वच्चों याद रखना कि जड़े वेक्टीरिया हुन दे हन इए मौनीरा किंगडम दे विच हुन दे हन मौनीरा जगड़े जीवाँ विच संगठत के अंदरक नहीं हुन दा जा इस तरह कहलिए के ए प्रोकेरियोट हुन दे हन इना विच कहियां दे सहलपितियां हुन दिया हन ते कहियां विच सहलपितियां नहीं हुन दिया इस सवय पोच्छी जांपर पोच्छी हो सकते हैं पाव अपना पोचन आप भी तियार कर दे हैं ते कुछ दूज्यां ते भी नेर्वर कर दे हैं उदा आरन दे विच वेक्टीरिया हो गया ते नाल असी को दा रियाद करनी है निली हरी काई जिसनों असी साइनो वेक्टीरिया दे नाम नाल भी जान दे दूजी किसम है प्रोटिस्टा जे कर सानों को पुछे कि किसे एक सैली जीवदा नाम दसो तो साड़ा उत्तर होएगा पैरामिशियम अमीबा जि में चित्तर विच तुसी पैरामिशियम देख रहे हो इस तरह ने एक सैली युकेरियोट जीवदा प्रोटिस्टा किंग्डम देविच को दे है कुछ जीवदा दे विच गती करन लई बाड़ा वर्गियां रचनामा हों दे है जिननों असी सीलिया केंदे है इस वाड़ा वर्गियां जा तागे वर्गियां रचनामा इना जीवानूं गती करन दे विच मदद कर दिया है प्रोटिस्टा वर्ग दे विच और वाले जीव स्वै पोच्छी जा परपोच्छी दोनों तरह दे हुन्दे है तीजा किंग्डम हैफ हैं जाई इए प्रपोच्छी किसम दे युकेरियोड जीव हन इए गले सड़े कार्वनिक पदार्था नूं पोजन बजों बर्थबे हन इस से ही करके इना नूं मृत्जी जीवी केंदे हन इना दा पोजन खान दा तरीका भी वखराई है फंजाई गड़े सड़े कार्वनिक वदार्थां ते पैदा होके अपने पाचन एंजाइम बनाँदे हन। इंजाइम गुंजलदार कार्वनिक जोगिकानू सरल अनुआ देविच वदल दे हन। फिर फंजाई इना सरल अनुआ नू सोख लेंदे हन। उद आरण देवेच असी मश्रूम अते खमीर दे नाम याद रख सकते हैं. मश्रूम नूँ खान ले करांदे विच वर्ते जन्दा है, खमीर दी वर्तो व्रेड वनाओं ले कीती जन्दी है. चौथा किंग्डम है, प्लंटी. इस वर्ग विच सेल पिती वड़े बहु सेली युकेरियोट अंदे हन. युकेरियोट तो पाव है के इना विच संगठित किंद्र खुंदा है. सेल पिती सेलूलोज दी वनी हुंदी है. नारसी ये याद रखना, इस वैपोची हुंदे हैं, ति कलोरोफिल कारण प्रकास संसलेशन दी दुरान अपना पोजन आप त्यार करते हैं. असी जान दे हैं, हानु इस गल्दा पता के पौदे स्वैपोची हुंदे हैं. उना दे विच कलोरोफिल हुंदी है, ओ प्रकास संसलेशन दी किरया दे दुरान अपना पोजन आप त्यार करते हैं. ताँ असी ये थेक गल याद रखनी हैं, के सारे ही पौदे पलंटी किंगड़ं दे विच आऊंदे हुंदे हैं. पंजमा किंगडम है ऐनिमलिया, इस वर्गदे विच वह सारे बहु सैली युकेरियोटिक जीव आंदे हान, जिना विच बहु सैली पिती नहीं हुंदी, इस वर्गदे जीवafterपोची हुंदे हां. तब वच्चियों इत्कियो कि जिन्ने भी असी आपने आले दोले जीव जांतू देख देयां वो सारे ही एनिमलिया किंग्डम दे विच आउंदे हन अगला प्रेशन है प्लांटी जगत विच केड़े केड़े वर्ग हन इना वर्गानों बनाऊन दा अदार की है तब अच्यों पौधियां दे साड़े लेई बहुत लाव हन इसानों पोजन दे हन साल ये ऑक्सीजन दे हन फुन तरती ते जे असी दिखिये तब पौधियां दियां उन्तारी लखतों भी ज्यादा किसमा मवजूद हन इना व्यांत किसमा दे अध्यान नू सुखाला करन दे लेई असी इना नू पांच जग्त पाव किंग्डम दे विच वंडया होया है ये पांच किंग्डम हन थैलेफाइटा, वरायोफाइटा, टेरीडोफाइटा, जिमिनोसपरम ते एंजियोसपरम होन प्लंटी जग्त नू पांच जग्त दे विच वंड़न दे जो वर्गी करन कीता गया है उस दा अधार जानिये की है पहला नुकता है कि एस वर्गी करन नू ये देखके कीता जानदा है कि पौदे विच पानी ते होर्पदार था था दी तो आटो आई ले टिशू मजूद हन जा नहीं असी जान दे हैं कि पौदे विच जल दा प्रवा जा पानी दा एक था तो दुझे था ते लेके जाना वो कौन करदा है जाईलम टिशू करदा है ते पौदे विच पोजन दी तो आटो आई जड़ी है वो फ्लोईम करदा है ता इस वर्गी करण दा अदार इस गलनों भी बनाया जान दा है कि पौदे विच पानी जा खोर पदा आर्था नी तो आटो आई नी की टिशू मजूद हन जन नहीं दुझा है पौदे विच वीज बनाउन दी समर्था है जन नहीं तीसरा नुक्ता है कि जे पौदा वीज बनाउन दा है तब फिर ए पौदे दे फाल विच टक्के होए वी हो सकते हैं ते आन टक्के होए वी हो सकते हैं तो इना नुक्तेयां दे अदा आरते प्लांटी जग्त दी वन्ड कीती गई है इस दे विच पहला है थैलो फाइटा इना पौदेयां दी विशेश गल है कि इना दी स्रीरक्स रंचना विच कोई विवेदन नहीं हुंदा पाव असीना पौदेयां विच जड तना ते पत्तेयां विच कार अंतर नहीं कर सकते जिस तरह सी आम पौदेयां दे विच बड़े अराम देनाल पहचान जाईदा ये पौदे दी जड कित्ते या किडिया तना किड़ा है पत्ता किड़ा है पर थैलोफाइटा दे विच असी ये पहचान नहीं कर सकते इस वर्ग दे पौद्यानू आम तौरते काई किहा जन्दा है ए मुखरूब दे विच पानीच मिल देया ते ए यूकेरियोट हुन देया उदारन दे तौरते असी सपाइरोगाईरा याद कर सकते हैं जोके चितर दे विच दखाया भी गया है दूजा जगत है ब्रायोफाइटा इस वर्ग दे पौद्यानू पौदा जगत दे एमफीबियन किया जन्दा है क्योंकि ये तर्ती ते पैदा हुन दे हन ते जिउन दे रेन ली पानी ते निरवर हन इस वर्ग विच तने ते पत्यानू अलग तों देखिया जा सकता है इना पौद्यान विच पानी ते दुझे पदार खानी तो आटो आई ले विशेश टिशू नहीं हुन दे ये असी याद रखना उदा अरण दे विच असी मौस दा नाम याद रख सकते हैं इस वैप उच्छी हुन दे हन ते मौस नहीं असी वड़ी असानी दे नाल अपने आले द्वाडे सिलियां कंदां ते देख सकते हैं टेरीडो फाइटा इस वर्ग दे पौद्यान दा श्रीर जड़ तने ते पत्यां विच बेपाजित हुन दा है पाव असी बड़ी असानी दे नाल फर्क पता कर सकते हैं पहचान कर सकते हैं इना विच पौद्दे दे इक पाग तो दुझे पाग तक जो टो आटो आई हुन दी है चाहे वो पानी दिया जा होर पतार था दी उस दे लई वेहनी टिशू भी मौयूद हुन दे हैं जा इस दे विच जिमें चित्तर दे विच दखाया गया असी फरन दी उदारण याद रख सकते हैं अगला किंग्डम है जिम्नो स्परम इस वर्ग दे पौदेयां दे वीज नंगे जा अंटक्के हुन दे हैं इस दा मतलब है कि जी में असी कोई फ़ाल खान दे हैं जिम्नो स्परम सब तो पहले वीज ले और वाले पौदे हैं पाव इस सब तो प्राने पौदे हैं इस आम तोरते सदावहार ते लकडी नुमा हुन दे हैं जिम्नो स्परम दे उदा अरण दे तोरते जिमें चितर दे विच दखाया गया असी पाइन दा नाम याद रख सकते हैं एंजियो स्परम इस वर्ग दे विच असी जिम्नो स्परम दे नाड मुकावला करके फर्क समझांगे जिम्नो स्परम दे विच असी देखिया कि कोई फाल नहीं बलके सिदे वीज ही मिलदे हैं इस दे उल्ट एंजियो स्परम दे विच बीज फाल दे अंदर टके हुए मिलदे हैं जि में आप दे सामने चितर दे विच एक कटिया हुया सेव दिखाया गیا है जदो असी सेव कट देआँ असी देख दे हैं कि उस दे आले द्वाले जो गुद्दा है उदे के अंदर दे विचसानू बीज नजरूंदे हन पाव फाड़ दे अंदर ले पासे बीज टक्के हुए मिल दे हन सो ये एंजी उस परम दी खाथियत है इननू खुलन वाले पादे वी क्या जन्दा है ये जिमनो सपरम दे मुकावलतन ज्यादा विकसत हन्दे हन हून बीज पत्रां दी गिंटी दे अनू सार असी इननू एक बीज पत्र ते दो बीज पत्रां दे विच वन्ड दे हैं शोले आँ दे वीज जा मतर दे वीज नू तोड़नते तुसी देख देया कि ओ दो ब्राबर हिस्से आँ दे विज वक हो जान्दे जी में चितर दे विज भी देखनू मिल्दा है कि जदो असी बीज नू तोड़या तथ वाड़े सामने ओ दो ब्राबर हिस्से आँ दे विज टुटेया होया नजर आया ये दो बीज पत्तर है पर दुजे पासे असी जे कनक ते मकी दे बीज दी गाल करिये उना नो तोड़के देखिये ता ओ कदी भी बराबर हिस्सेया दे विच नहीं टुटनगे ओ एक बीज पत्तर दी उदारण है अगला प्रेशन है ये प्रेशन बहुत ही असान है पौदे ते जन्तु दे जो अंतर है वसी आम समझ दे मतावक जो आड़े दोड़े देख दे हैं उन्हों देख के लिख सकते हैं कि ये में आसी छोटीयां जमाता तो पड़ते आ रहे हैं कि पौदे प्रकास संसलेशन दे रही अपना पोजन आप प्यार कर दे हैं जदके जन्तु अपने पोजन लई पौदेयां ते होर जन्तु आं ते निर्वर करते हैं पौदे एक था तो दूजी था ते नहीं को मंदे ये एक जगा से थेर रहन दे हैं जन्तू एक जगा तो दूजी जगा जा सकते है असी भी जन्तू आँ दे विच आउंदे है पौधियां विच क्लोरोफिल होंदा है एक क्लोरोफिल दी मददे नाड ही सूरज दी रोशनी दे विच प्रकास संसलेशन दी केरिया दे रही अपना पोई अंतियार करते है जन्तू आँ दे विच क्लोरोफिल नहीं होंदा असी गल इथी याद रखलनी है के पौधियां विच क्लोरोफिल असी कहने है के पत्ते याद दे रंग हरा क्यों होंदा है याद रख देऊं कि पत्य जेड जान्ट पाउथा सब्सक्राइब म 끝ส देखाल दी अमरोफ रहर है शोधे वर्ग मिलेघ। व्याख्या गरू इथे गल याद रखनी हैं कि जिनने वी रीड तारी यंतु हन वो वर्टीव रेटा वर्ग दे विच आउंदे हन वर्टीव रेटा वर्ग बाले यंतुआं दे विच रीड दी हड़ी ते अंदरूनी पिंजर पाया जान दाया इना विच पेशियां पिंजर नाल जुडियां हों दिया हन जो इना नूँ चलन दे वेच सहायत्ता कर दिया है होनसी जाद रखना कि वर्टीव रेटा विच कुछ गुण पाय जान दे हैं जिमें इना विच नोटो काड हुं दी है दे खोड हुं दी है ये चमडी जाँ फेफडयां रही साक रिया कर दे हैं आओ होने नूँ विस्थार ना पढ़ दे हैं पाईसित इस वीच मच्यां शाब लाक, मच्च्यां पाणी वीच रेन दिया है, और असी मच्यां दी चमडी ते सकेल देख सकते हैं आन्डे दिया है ते मच्यां दे दे दो खने हो अदे हैं होन सी गल किती है के मच्छियां दी चमडी ते स्केला हुं दी हाँ तथ उसी चितर दे विच देख सकते है के सानू शोटे-शोटे खाने बने होई नजर आ रहा है इननों उसी स्केल कहन दे है दूजा है एमफीबिया एमफीबिया दे ना तो ही पता लग जन्दा है कि ए जन्तू पानी ते तरती दोमा ते ही रह सकते है जिमें डड़ू इना दे देल दे तेन खानने हुं दे है ते मच्छियां वाँग इना दी चमडी ते स्केल नहीं हुं दे इना दी चमडी हमेशा बड़ी चिकनी ते सिल्ली रहन दी है ओ किस कारण होंदी है तासी याद रखना ओ म्यूकस ग्लैंड कारण होंदी है जो इना दी चमडी नूँ सिल्ला रखता है डड़ू हमेशा अपने अंडे पानी वेच देन दे हैं तासी गल् पूरी amphibia ते लगा साकते हैं, कि ए अपने आंडे हमेशा पानी देविच देंते हैं क्योंकि इना दे आंडे only कोई मोटा कवर नहीं हुंदा, जिस तना ची मुर्गी दे आंडे देहें ते तरती ते जे आंडे देन गे ता इना दा निर्जली करन पाव डी हाइडरेशन हो जानता है इसे कारण ये आंडे हमेशा पाणी वेच देनते है डड़ुआ विच साड़े वांग कान नहीं हुंदे क्यों? क्योंकि इस नाड उना दे कनना विच पाणी पैसागदा है क्योंकि ये जान दे हैं के डड़ुआ पाणी वेच भी रहन दे हन ते तरती ते भी को मदे हन तब बाहरी आवाज नू सुनन ले इना दियां अखांदे पिछले पासे गोडा कार आकरिती हुंदी है जो तुसी चित्तर विच देख रहे हो इस नू टिम पैनम कहन दे है इस दे जरिये ही ये वाहरलियां वाज्या नू सुन दे है रेप्टीलिया जयां रिंगन वाले जनतू जिमे सब मगरमच आद किरली तासी आमी का राविच दिखिया सारे ने इठंडे लहू वाले जनतू हन ठंडे लहू वाले जनतू दा पाव कि इना दे सरीर दा तापमान वहरी वाता वरन दे तापमान दे अनुसार वदल जन्दा है इना दे सरीर ते सकेल हुन्दे हन जो इना नू सूरईदिया किरना ते तर्ती ते को मन समे रगड़तों खुरोचतों बचाउंदे हन सरीर विच ली ऑक्सीजन दी मांगनू पूरा करन ली इना विच विक्सित तिन खालनेया वड़ा दिल हुन्दा है ता इथे ही याद रखना के मगर मच दे विच चार खान्नेया वड़ा दिल हुन्दा है नाला थी याद रखना के अंडे दिन्दे हन एविज पंची वर उड़न वाले रीटतार यानू पंची केंदे हन इना दे दिल दे चार खान्ने हुन्दे हन ए अंडे देंदे हन इना दे शरीर ते खांब इना दी उडण दे विच मदद करदे हन ए खांब इना दे शरीर नूँ गरम भी रखदे हन कई पांची इस्तरा देवी हन जो उडण नहीं सागदे इस्तरा शतर मोर्ग पांची इपनी चोंची ती वर्तों चीजयानू चकनदे जे लई आलणा व्राउन दे लई, कीडे फरन ते अपने वच्चेयानू पोजन खळाउन ले करदे हन अगे है मैं मेलिया थाणतारी जीव थाणतारी जीवां विच मुनक समेत कई जीव आजान दे हन ये सारे ही गर्मखून वाड़े जन्तुगा ते इना दे दिल दे चार खानने होंदे हैं जिवे असी पढ़ेया है कि साड़े दिल दे भी चार खानने होंदे हैं ये इसी इस तरह इनू जाद रख सकते हैं ज्यादा तर थनतारी जीव बच्चे पैदा करदे हैं थनतारी जीवां दी खासियत ए है कि इना दे शरीर विच दुद पैदा करने दुद गरंतियां होंदिया है ये अपने वच्चेयानों दुद पढ़ूंदे है असी वी सारे थनतारी जीवां विच आउंदे है याद रखना है कि थन तारी जीवां दी चम्री ते वाल होंदे हैं ते ए फेफड़े आ रही सा लेंदे हैं बच्चों आई तुसी जनतू ते पौदा जयती वह बिंता वारे जाने हैं में सारे भी बच्चयाने करवाएक प्रिशनां दे उत्रा आपनी गताव दे विच्चों चंगे तरीके नाट पाणना है उन्हानूं याद करना है और यह तो नंदे दोहराई का नहीं है। बच्चो तुछ सारे ही पंजाब चीमेंट सर्वे नेशनल चीमेंट सर्वे दी त्यरी विच जोटे होए हूँ। तुसी जान दे हो कि पंजाब चीमेंट सर्वे ते नैशनल चीमेंट सर्वे दी प्रिख्या विच पुछे जानवाले प्रिशन पामें तो अड़ी पाठ पुस्तक विच्चों ही होंगे पर वो सरल सिद्धे रूप्दे विच नहीं पुछे जानदे सो वही विद्यार्थी पंजाब चीमेंट सर्वे ते नैशनल चीमेंट सर्वे दी प्रिख्या विच्चों वदियांगा प्रापत करनगे जेड़े अपनी कताब बिचले पाठाम चंगे त्रीके राल पढ़नगे ती ओस पड़े प्रती अपनी समझ पैदा करनगे होग कि अध्यांप का वनो थो आनू वार वार तो अडे पाठकरम न लौनधत दोहराई टेस्क पे जी जा रहे हैं सारे भी बच्चेया ने उनना दोहराई टैस्कं लूए होगा जोतनों तुसी किसे काम नूं बार बार और प्रेक्सिक्त प्रेक्कस कर देयां तथ उसी उदेवेच महारत असर कर जाने हैं तो इही नितियस ही एस प्रिख्यादी त्यारी लेए भी लगू करनी हैं जिन्नी बाद जिड़े विद्यार थी अपने मिशे दोहराई करनगे वो उन्हां ही वोस मिशेदेवेच परपक होंदे जानगे आजे चाहे पंजाब जीमेंट सत्थि साल कर लिए चाहे नैशनल जीमानट सत्य परतेवेचे लिवेचे जोनगे वो दियांकां दे नहाब है हopt mेरे बनों सारे गी मिश्यार ओन जानगे